साथियों ये हमारा सत्तरवा गनतंत्र दीवस है बीते सत्तर साल से हमने एक रिपब्लिक के रूप में पूरे विश्व के सामने एक उत्तम उदहारन रखा है ऐसे में हमें देश के समिधान एक ऐसे पहलू पर ध्यान देने की जरुत है जिसकी चर्चा बीते साथ दसक में उतने विस्तार से नहीं हो पाई हमें नागरिक के रूप में अपने कर्तवियों को प्राथ्विक्ता देना प्रमुक्ता देना और हर बात को अपने कर्तवियों के तरा जुसे ही तोलते रहना चाहिए अगर अपने कर्तवियों को हम ठीक से निभा पाएंगे तो हमें अपने अधिकार के लिए लड़ने की कभी भी जरुरत नहीं पड़ेंगी यहाँ जितने भी युवा साथी आये हैं मेरा आप से आगर रहेगा कि राश के प्रति अपने कर्तवियों की जादा से जादा चर्चा करें चर्चा ही नहीं बल्कि खुद अमल करके उदारन पेश करें हमारे ऐसे ही प्रयास न्यूं इंडिया का निर्मार करेंगे साथियों राश्ट्र पिता महत्मा गांदी ने मेरे सपनों का भारप नाम से एक आर्टिकल लिखा था उसमें मात्मा गांदी ने लिखा था कि सर्वोच आकांग्षाय रखने वाले किसी व्यक्ति को अपने विकास के लिए जो कुछ भी चाहिए वह सब उसको भारत में मिल सकता है आप सभी साथी गांदी जी के इसी सपने इसी भावना का हिस्सा है हम जिस न्यू इंडिया के तुरह आगे बढ़ रहे हैं वहाँ यही आकांग्षाय यही सपने यही संकल्प हमने ही हमारे जीते जी पूरे भी करने हैं और राष्ट को नई उचाईयों पर देखना भी है भारत का कोई भी व्यक्ति कोई भी खेत्र पीछे ना रजाएं यह हम सब क्या सामुहिक दाहित्व हैं उसे हमें सुनिश्चित करना है बारत करने हैं